Hello SGTB students, I am Harshita, your math teacher. Today we will do revision exercise of chapter 4. First question is, fill in the missing numbers in the number grid. Students, यह हमारे पास एक number grid है, यहाँ पे कुछ number missing है, वो हमने यहाँ पे try down करने है. So, first number is 1, 1 के बाद क्या आएगा? 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 गीवन है, after that 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. इस तरह से students आपने 50 तक यह number grid complete करनी है. Now, second question is, match the numbers with their number names. Students, यहाँ पे हमारे पास numbers है, उनको number names के साथ हमें matching करनी है. कैसे करेंगे? First is 28, हमें find out करना है 28 का है? 28, 26, 30, 28. Matching करेंगे 28 के साथ, after that 26, 26 की matching करेंगे इसके साथ, फिर 24, 24 find out करेंगे हम यहाँ पे, 37, 50, 34, 12, 24, 24 की matching करेंगे. Now, third question is, compare the numbers and put a symbol in these boxes. Students, यहाँ पे हमें क्या है? यह जो हमारे sign है, उनको यहाँ put up करना है. कैसे करेंगे? देखिए, 16 and 28. नमबर बड़ा कौन से है, यहाँ पे? 28. तो sign हमारा किस साथ होगा? 28 की साथ. फिर देखिए, 27 and 13. 27 and 13 में बड़ा नमबर कौन से हमारा? 27. तो हमारा यह symbol किस साथ होगा? 27 की तरफ. इस तरह से बाकी के पार्ट students आपने करने हैं. फोर देखिए, circle the greatest number in each group. इसमें students आपको greater number means बड़ा number find out करना है. देखिए, 18, 12, 15, 11. इसमें से बड़ा number कौन से है, students? 18. तो उसको हम क्या करेंगे? Circle. Same as B, C, D part. After that, fifth part. Circle the smallest number in each group. यहाँ पे हमें क्या है? Smallest means छोटा number को circle करना है. 44, 49, 40, 47. नमबर कौन सा छोटा है? इसमें 40 circle करेंगे. Same as B, C, D part. Now, sixth part, arrange the following number in ascending order. Students, ascending order होता है, छोटे से बड़ा number. देखिए, 10, 12, 8, 14, 16. सबसे पहले हम देखेंगे, इसमें से छोटा number कौन सा है? Ascending means छोटे से बड़ा. सबसे पहले छोटा number find out करेंगे, यहाँ पर है 8. हमने 8 write down किया, उसके बाद देखेंगे, 10, 12, 14, 16. सबसे उसे 8 से बड़ा number कौन सा है? 10. 10 write down किया. 10 से फिर बड़ा कौन सा है? 12. 12 write down किया. उसके बाद 14. 14 से बड़ा है, 16. इस तरह से यह number देखें, छोटे से बड़े number की तरफ move हो गया. तो ascending हुआ, छोटे से बड़ा. उसके बाद देखें, arrange the following numbers in a descending order. Descending means होता है student, बड़े से छोटा. सबसे पहले बड़ा number, फिर उससे छोटा, फिर उससे छोटा, फिर उससे छोटा, फिर देखें, 16, 8, 12, 20, 27. सबसे बड़ा number देखें, इसमें से कौन सा है? 27. 27 write down किया यहाँ पे. 27 से छोटा देखें, कौन सा है हमारे पास? 20. 20 write down किया. 20 से छोटा देखिए फिर 16 16 राइट डाउन किया 16 से छोटा नमबर 12 12 से छोटा नमबर 8 यहाँ देखिए यह सिक्वेंस बनाया हमारा 27 से हम कहां आए है 8 तक तो यह सिक्वेंस हुआ बड़े से छोटा जिसे हम कहते है descending order Thank you students